तो हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने sneha Sachdeva का कल रात का live देख लिया हो, यहाँ पर sneha ने स्टोरी डालकर ये बताया था हमें कि मैं एक कहानी बताने वाली हूँ आप लोगों के साथ, फैंस के साथ live आकर। तो वैसे तो इस live में sneha Sachdeva ने खुलकर क्लियरली कुछ बात नहीं बताई है, बट इनडायरेक्टली उन्होंने काफ़ी सारे हिंट देने की कोशिश की है फैंस को। सबसे पहले तो उन्होंने बताया है कि हृदय को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है। सेकेंडली उन्होंने बताया है कि उनका जो चैनल है sneha Sachdeva वाला, उसका भी एक्सेस लेने की कोशिश उनसे की जा रही है। इसी live में sneha ने ये भी कहा था कि पारस की फैमिली पारस का ही सपोर्ट करेगी क्योंकि वो उसकी फैमिली है, मेरा कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है। एंड जैसा कैमरे पर लोग उनको देखते हैं वे वैसे बिल्कुल नहीं है, सच्चाई कुछ और ही है। तो इसी को लेकर Paras Thakral का काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिप्लाई भी आया है sneha के live का। इसी को लेकर पारस ने अपने इंस्टाग्राम पर 3-4 स्टोरीज भी शेयर की थी। हालांकि वो स्टोरी पारस ने बाद में डिलीट कर दी थी, सिर्फ 7-8 मिनट ही वो स्टोरी उनके इंस्टाग्राम पर थी, फिर बाद में उन्होंने डिलीट कर दी थी। पर मेरे पास उसका स्क्रीनशॉट है तो मैं आप लोगों को वो स्टोरीज दिखा देती हूँ। सबसे पहली स्टोरी, किसी फैंस ने यहाँ पर पारस को मैसेज करके बोला कि मुझे नहीं पता कि तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है, पर sneha तुम्हारी इमेज पर दाग लगाने की कोशिश कर रही है। जिसके रिप्लाई में पारस ने कहा कि उसको यानी sneha को ये करने में अगर खुशी मिल रही है तो करने दो, कुछ राज राज ही रहना चाहिए और परिवार की बात सोशल मीडिया पर यानी कि पब्लिकली बाहर नहीं आनी चाहिए। अगली स्टोरी, अगली स्टोरी में पारस ने लिखा कि मेरा परिवार ही है जिसकी वजह से आप लोग हमसे प्यार करते हो। I promise कि मेरी और मेरी वाइफ की कोई बात कीचड़ की तरह नहीं उछालूंगा, मैं इतना तो समझदार हूँ। अगली स्टोरी में पारस ने लिखा, आज मैं वृंदावन में हूँ, पंडित जी ने बोला कि वो हमारी फैमिली व्लॉग्स देखते हैं और उनको अच्छे लगते हैं, तो परिवार की बात परिवार तक ही रखना चाहता हूँ। I know आप लोग साथ खड़े हो हमेशा, thank you. तो यही कुछ स्टोरी थी Paras Thakral की जो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की थी, बट थोड़ी देर बाद ही उन्होंने डिलीट कर दी थी। एंड sneha के live के बाद Komal thakral का भी रिएक्शन आया था, वो मैं आपको एक अगली नई वीडियो बनाकर बताऊंगी, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर बताऊंगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। एंड जिन जिन को भी ये लग रहा था कि पारस एंड sneha ये सब चीज़ें करके प्रैंक कर रहे हैं फैंस के साथ, तो कल जो भी हुआ sneha के live के बाद एंड ये Paras Thakral की सारी स्टोरीज देखने के बाद आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि ये एक प्रैंक नहीं है। तो बस गाइस अभी की वीडियो में इतना ही, मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो के साथ।